इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो, इसको छोड़ दो Assalamualikum दोस्तो, Welcome back to another vlog दोस्तो, जैसा कि आप सब को पता है कि कल के vlog में हमें हमारा जो colorful chicks वाला cage है, इसमें से एक egg मिला था और मज़े की बात यह है कि उसमें टकी भी था और एक pigeon भी बन था लेकिन अब मुझे यह confirm नहीं हो पा रहा कि यह egg आखिर है किसका अगर मैं यह सोचू कि यह egg pigeon का है, तो pigeon का egg थोड़ा वो छोटा होता है लेकिन जो डकी का अगर egg हो सकता है, तो वो थोड़ा size में जादा बढ़ा होगा और उसका shell जो है वो भी बहुत strong होगा तो दोस्तों यह वला वो egg है, और मुझे अभी तक मैं ही पता चल सका यह egg किसका है तो इसलिए हम एक दो दिन और wait करेंगे, और उसके बाद देखेंगे अगर हमें again से egg नजर आता है, तो वो लाजमी हमारे colorful chicks का egg होगा आज आपका भाई rice लेक है, especially हमारे pigeons के लिए और उसके बाद हमारे colorful chicks के लिए अब मुझे यह confirm नहीं कि इतने rice इनके लिए काफी रहेंगे या नहीं क्योंकि colorful chicks जो है, उन्हें जितना हम डाल दें, उतना ही कम रहता है उन्हें हमेशा भूग लगती ही रहती है अब दोस्तों मैं आचुका हूँ मास्टर केज के अंदर और आप सब कोई चीज दिखाता हूँ यहाँ ना मैं एक जाडू छोड़ गया था और जाडू मुसे यह देखे, आप कितने सारे तिनके निकाल लिया इन लोगोंने और यहाँ आसपास मास्टर केज में भिला दिये अब यह दो कोई बात ना हूँ यार अब मैंने सारे कलरफुल चीक्स को भी बंद कर रखा था लेकिन पीजन ही बस खुल ले थे और यह सारा काम इंपीजन्स नहीं किये अच्छा जी अब देखें यहाँ कोई एग है कि नहीं दोस्तों आज तो मुझे यहाँ पी एग नजर लिए लेकिन मैं काम करता हूँ इन्हें मैं खोल लेता हूँ आजओ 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 यहाँ देखें दोस्तों कितने खुश हो रहे हैं यह सारे अभी और इन वालों को भी खोल देता हूँ आजओ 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 अच्छा जैसे हैं मैंने कलरफूल चिक्स खुझ को खोला है त सारे पीजन और उड़के आजओ अब अपर बैढ़के हैं यह देखें हाँ नका रोह भी तना है क्योंकि यह सारों पीछे लग जग जते हैं अब दोस्तों करते है हमने यह डाइट पहले पीजिन्स को रखनी है और उसके बाद हमने कलरफुल शीक्स आप अपर इसको चोड़ दो चोड़ दो जो चोड़ दो दो डाइट गटम होगी हमारी सारी अजिए दोस्तों मैं पीछे हाटा हूं ना और पीछे जो है यह थोड़ा सा यह दिवार सी और मेरी जो है टांग पिसल गिए इनों ने सारी डाइट गटम कर दी यह देखने आप बस ऐसे हैं यह तो मैं काम करता हूं यह बाकी की जितनी भी डाइट रहे गी यह यह भी डाल दोस्तों जब इन्हें भूग लगी होती है यह किसी चीज में कंप्रोमाइज नहीं करते क्योंके इन्हें जो है ना बहुत बुरे वाली भूग लगती है खाओ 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 शावबाश पीजिंस भी आगे हैं वैसे नीचे यह भी बहतर ही है अच्छा दोस्तों मैंने सारी डाइट रख दी है लेकिन यह इनके लिए काफी नहीं है तो मैं काम करता हूं नीचे से मैं अगें से डाइट ले गया तो शलें दोस्तों डाइट ओर आ चुकि यह इस बार मैं काफी सारी लेका है क्योंकि मुझे अंदाजा हो गया कि उतनी कुछ नहीं बनने वाला था तो एक काम करते हैं इस बार मैं डाइट थोड़ी दूर तक फैक होगा ताकि यह सारे खाले यह देखें क्योंकि एक जो कलरफुल चीक्स होते हैं और किसी को खाने भी नहीं देते और यहां देखने कुछ पीजन जो है ने यह उपर बैठे हूं तो इन्हें मैं डाइट यहां ही रख देता हूं थोड़ी सी वह सामने देखें पीजन अंदर भसावा उसे पता है यह बाहर कैसे आना है चलें दोस्तों इतने राइस हमारे इन कलरफुल चीक्स के लिए हुगे और उसके इलावा मैं काम करता हूं हमारी फ्लोप्सी मोप्स खाओ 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 शाबश नहीं बस मुझे काटना नहीं है अच्छा ठीक है ठीक है खाओ खाओ शाबश अभी दोस्तों मैं केज बंद कर देता हूं क्योंकि दूसरे कलरफुल चीक्स आगे ना और उन्हें पता लग गया यहां राइस है वो यहां भी हला बोल आप सब इसी बास से आइडिया लगा सकते हैं कि इतने फास्ट है मैं अभी तक वीडियो कटने की दिरम्यान में और यहां देख लो आप सब को एक भी राइस का दाना नजर नहीं आएगा और यह जो भी मैंने फैंके थे यह भी खतम हो चुके है यह इतने फास्ट है सारे चलें आप दोस्तो इन सब का पैट बहर चुक है अभी काम करते है इन्हे जो हैनब फ्रेश पानी रख दियते हैं धो सब इह आराम सिपानी पी लें एक बार इन अगेट 음식 बहर जेगा ना उसके बाद कर दोगा अभी दोस्तो इतने तक बाकी सब पानी पी रहे हैं तो मैं आशसों को दिखा दो नहीं अपन प्राउनीéric को फीड कर वा रही हैं अच्छा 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 बस बस लड़ाई नहीं करने चलो नहीं फीट करवाओ अब दोस्तों इन कलरफुल चिक्स को अच्छे से बंद करने के बाद अब बारी है हमारी फिंचीज की और सबसे पहले मैं काम करूंगा फिंचीज के लिए यहां थोड़ी सी डायट लेता ह और यह वो वली फिंचीज के लिए जो के हमारी बाद वली थी हां ब्राउनी क्या है तुम्हारा पेट नहीं भरा भी दोस्तों इक काम करना पड़ेगा मुझे ब्राउनी और इन पीजिन्स को अलग से अगें से डालना पड़ेगा क्योंके वो जो कलरफुल चिक्स से ना उ अभी फिलहाल सबसे पहले मैं इने डाइट रख देता हूँ और उसके बाद यह देखें फिर आ गए यह डाइट गिरा देंगे चलो डाइट मैब अपने पास ही रखता हूँ यह लोजी यह तुम्हारी डाइट आ गी असल में दोस्तों यह जितनी है ना इतनी डाइट इनके दो दिन के लिए चल जाएगी यह देखें इतनी इसी डाइट है लेकिन यह फिंची भी तो देखें आप कितनी इसी हैं एक दो तीन चार और पांच और यह छे यह बिस छे और इनके लिए इतनी डाइट इनफ रहीगी चलें दोस्तों चलते हैं फिंच परोनी की तरफ और इने भी अगें से डाइट आल देते हैं कि इनकी दू डाइट बिल्कुल ही खतम हुई पड़ी है वे ब्राउनी किदर आ रही हो यार डाल देता हूं मैं सबर कर लो बस जलें दोस्तों मैं ब्राउनी और बाकी पीजन्स के लिए गें से डाइट लेके आ चुका हूं अबस इने यह डाइट रखते हैं तुम लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला है यह देखें कैसे कर रहे हैं अलाकि इन सब का पेट भर चुका है यह बस पीजन्स के लिए है दे लेता हूं चलो खाओ खाओ अराम से खाओ इसी हो के खाओ चलें दोस्तों अमीद है कि इस डाइट में हमारे पीजन्स का भी पेट भर जेगा और अब अराम स्कून से खा लेंगे और उसके इलावा हमारी फिंचीज भी सवगर डाइट खा रही है और अबस एक चीज रहे ह कि अबस को स्क्याबा यह फिलिए מजी की बात है कि दोस्तों इन रही में भी डाय डाइट ले इन शाड़ में खाना है ।यू नहीं पानी भी रखने वाला एक टो हूर इसके बाद इन्हें गंदूं मेरक्त ओ चले हूं दोस्तों फाइनी इनके लिए बेचा शुकि है एक वाले पॉर्शन ने जहां हमारे बज्जी और कोकटेश रखे हुए और आप सब यह देखने जो दिन दिर्वाजों काम चल रहा था वो इस वक्त अलहम दुलिल्ला कम्प्लीट हो चुक है और इसके इलावा यहां देखने यह सिलिंग्स वाला काम भी कम्प्लीट हो चुक है इस वगर जो सेंटर वाला पॉर्शन हो बिल्कुल रैडी हो चुक है जैसा उपर वाला पॉर्शन था सेम तु सेम अब सेंटर वाला पॉर्शन भी ऐसा बन चुक है यह देखने आप सब और इसी रूम में हमारे यह सारे पैरेट्स लगे हुए अभी दोस्कों मैं के लिए इस शावर लेके आया तो नीचे असे में थोड़ी बहुत आज मुझे हबस से लग रही है किनके ओपर गर्मी है ना धूम निकली हुई है तो मैं काम करता हूं इन्हे अब अच्छे से में शावर कर लेता हूं एक एक बार वैसे बजीस को तो करने की जुरूरत निया लेकिन फिर भी इने करी लेता हूं अच्छा दोस्तों मैं बहुत चीज देत रहा हूं कि इनकी जो डाइट है वो बिल्कुल खतम हो चुकी है और यहां देख लें इस वाले केज में तो पानी भी खतम हो चुका है तो इक काम करते हैं अब इने ना डाइट और पानी अच्छे फिर दाल देते हैं फाइनली दो को लेकर लेकर लेकिन यह सब अराम्स को उनसे इस वकट डाइट खा रहें और यहां भी और यहां भी हर जिगा मैंने यू है ना डाइट और पानी लगती है तो इसी के साथ दोस्तों यह था अच्छा व्लोग उमीद करता हूँ आसब को पसंद आया होगा अगर पसंद आय अच्किया करेंट तो आज के लिए में इखा मिलते हैं आप सबस्ते लें लोग के लिए अपना रुप में बर्ट को ख्याल लखें और यूजे लें इजाज़त अला हाफीज